Hello everyone, welcome to learning Mantra. मेरा नाम है LOKESH DHAKA। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है gk की पढ़ाई कैसे करें, how to study GK। तो कुछ बातों पर ध्यान देते हैं। सबसे पहले gk क्या है। अलग-अलग एग्जाम्स में आपको gk का नाम अलग-अलग मिल सकता है। कई जगह इसको सामान्य ज्ञान, कई जगह इसको सामान्य अध्ययन, कई जगह इसको सामान्य जागरूकता के नाम से जाना जाता है। क्या है तो इंफॉर्मेशंस का, facts का भंडार है। जिसको जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन याद है उसकी उतनी अच्छी gk है। याद कैसे करनी है तो हमारा जो सबसे मेन फोकस है वो है इन, इस इंफॉर्मेशन को याद कैसे करें। कोई भी एग्ज़ाम आप देने जाएंगे तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा, बताओ ये बताओ फ्रांस की राजधानी का नाम क्या है। अभी ये एक तथ्य है, एक फैक्ट है। फैक्ट को याद कैसे करना है ये सबसे मेन काम है। तो याद करने के लिए हमें कुछ चीज़ों पे फोकस करना है। सबसे पहले इमेजेस पे, दूसरा मैप्स पे, डायग्राम्स पे और शब्दों पे। तो आइए शुरू करते हैं, इनके ऊपर कैसे फोकस करना है, क्या हमारे काम आने वाली है, क्या नहीं, क्या हमें इंफॉर्मेशन को याद करा देंगी। तो सबसे पहली चीज़ है इमेज। अब एक बात सोचो, बचपन से पैदा होने के बाद अब तक अगर आप competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी उम्र लगभग 20 से 30 के आसपास होगी। इस उम्र के बीच में आपने कितने इंसानों को देखा होगा आज तक? आज तक आपने कितने इंसानों को देख लिया होगा? ये संख्या मेरे हिसाब से लाख से ज़्यादा होगी। लाखों इंसान आपने देखे हुए हैं। उनमें से आप कितने इंसानों को देख के बता देंगे कि इसको मैं जानता हूँ? इनकी संख्या भी बहुत ज़्यादा होगी। बहुत सारे इंसानों को आप जानते होंगे। उनमें से कितने इंसान आप विद नेम जानते हैं, देख के बताने वाले अलग हैं। उसके बाद उनमें से कितने होंगे ऐसे जिसको नाम से जानते हैं आप, ये नाम है इसका, इसके पापा हैं, मम्मी है, कहाँ का है, वो अलग इन्फॉर्मेशन है। लेकिन ऐसे भी संख्या बहुत ज़्यादा होंगी। तो एक बात सोचो कि आज तक हमने जितने भी इंसान याद किए हैं, क्या उनके बारे में याद किया है, लिख के याद किया है, डायरी बनाते हैं, नोट्स बनाते हैं? कुछ नहीं बनाते। फिर भी हमें सब कुछ याद है। कारण क्या है? कारण है वो सब हमने देखे हुए हैं। लेकिन जब हम पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करते वक्त जब भी हम किसी इंसान के बारे में पढ़ते हैं, हम देखते ही नहीं वो कैसा दिखता है। ऐसा नहीं। तो ये बात समझो कि इस बात में क्या इम्पोर्टेंस है इमेज की, कि हमें कितनी इंफॉर्मेशन बिना किसी डाउट के, कोई डाउट नहीं है उसके ऊपर कि मेरा दोस्त है, कब किसने क्या कहा था, क्यों कहा था, किसकी किसके साथ लड़ाई हुई थी, किस बात पे हुई थी, ए टू जेड छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बातें याद है। कारण क्या है? वो सब हमारे आंखों के आगे हुआ था। वे सब इंसान जिसके बारे में बात चल रही है देखे हुए हैं। आपके पापा, आपकी मम्मी, आपके भाई बहन, कोई भी किसी के बारे में कुछ बताता है कि उसने ऐसा ऐसा कर दिया, अब आपने वो इंसान देख ही नहीं रखा तो आपके लिए होगा हाँ हाँ कर दिया होगा, लेकिन उसकी बजाय आपने वो इंसान देख रखा तो आपको पता होगा अच्छा हाँ उसने किया है। इमेज तो छोड़ो, इंफॉर्मेशन छोड़ो, अगर हमारे पास कोई कॉल करता है तो हम लगभग इंसानों को हेलो सुनते बता देते कौन बोल रहा है। कारण क्या है? इमेज। वो इंसान हमने देखा हुआ है, हमारा दिमाग कितना स्मार्ट है कि उसकी आवाज़ तक पकड़ लेता है। एक छोटा सा बच्चा 10-11 महीने का है, एक साल का है, उसको ये पता है कि तेरी फैमिली में कौन कौन है। बाहर का कोई इंसान उसको लेने की कोशिश करता, लगभग बच्चे जाने से मना कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उसका चेहरा उसके परिवार के चेहरे से मेल नहीं खा रहा है। ये कारण है किसका? तो सोचो किस उम्र में हमारा दिमाग इमेजेस को कैच करना शुरू कर देता है, और ये तो मरने तक ही चलते रहना है। तो अगर हमें अपनी इंफॉर्मेशंस को, अपनी जीके को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाना है, उसके लिए हमें सबसे पहले फोकस करना है इमेजेस पे। इमेजेस का मतलब चेहरे, किसी भी चीज़ का अगर चेहरा बन सकता है तो पहले देखना वो कैसा है। जैसे मैं शब्द लूँ नरेंद्र मोदी, सबको दिख रहा होगा कौन है। शब्द लिया अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर, सानिया मिर्जा, कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। एमुअल मैक्रोन, अब एमुअल मैक्रोन का नाम सुनते बहुत सारे इंसानों को नहीं पता होगा क्या है। बहुत सारे इंसानों को पता होगा लेकिन देखा नहीं होगा। उनको पता है कि फ्रांस के राष्ट्रपति, लेकिन ये नहीं पता वो दिखता कैसा है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमें चेहरों में कन्वर्ट करना है। किसी के भी इंफॉर्मेशन आ रही है तो हमें ये पता होना चाहिए कि वो इंसान कैसा दिखता है। अगर हमें ये पता है कि वो कैसा दिखता है तो उससे बाद उससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आप उठा के पढ़ो। जैसे क्या करना क्या है, कोई भी आपने इंफॉर्मेशन पढ़ी, किताब पढ़ रहे हैं आप, कोई भी पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ सकते हैं। पढ़ते वक्त किसी का नाम आ गया, ठीक है। अब जैसे मान लो किसी का नाम है चंद्रगुप्त मौर्य, अब एक राजा था, हालांकि डेथ होगी, हिस्ट्री में इतिहास में आते हैं बहुत सारे नाम, हज़ारों नाम हैं इतिहास में ही। अब ऐसा हो सकता है कि उनके आपको इमेज ना भी मिले, बहुत सारे को मिल जाएंगे, कुछ के ना भी मिले। तो आप क्या कर सकते हैं, अपने घर रिश्तेदारों में किसी का नाम मतलब चंद्रगुप्त मौर्य रख लिया, जब भी वो दिखे याद रखना ये चंद्रगुप्त मौर्य है, तो आपको उस इमेज के साथ उसका नाम याद रहेगा। या उससे रिलेटेड कोई मूवी हो, जैसे ग्रेट अशोका के ऊपर मूवी बनी हुई है शाहरुख खान की, अब आपने मूवी देख ली तो आपको उस इंसान के बारे में ठीक ठाक चीज़ें आप इमेजिन कर पाएंगे। इमेजिन कर पाएंगे तो आपको हिस्ट्री ठीक ठाक याद रहने लगेगी। बहुत सारे इंसानों की प्रॉब्लम होती है कि हिस्ट्री याद नहीं होती। अब अकबर के बारे में पढ़ना, अकबर देखा ही नहीं कैसा दिखता है, तो उसको पहले देखने की कोशिश करनी है, या किसी का मतलब उसको रेफरेंस में रखना है। अकबर जैसा, जैसे नाटक देख लिया कोई भाई, उसका अकबर का वो चेहरा रख लिया भाई ये था अकबर, तो उससे आपको थोड़ा सा आसानी रहेगी उस चीज़ को समझने में। दूसरी चीज़ है वो है मैप्स। अब आपको एक मैप देते हैं, जैसे ये एक मैप है, मान लो दूसरा मैप दिया, तीसरा मैप दिया, अब इनमें से लगभग तीन में से बहुत सारे बच्चों ने तीनों के तीनों समझ ली होंगी क्या है। बहुत सारे को समझ में आ गया ये भारत है, बाकी का पता नहीं। तो ये है ऑस्ट्रेलिया का मैप, ये है अफ्रीका का मैप। किसी भी चीज़ का मैप आप उठा लें। अब दुनिया के बारे में आपको पढ़ना है कि दुनिया के किस कोने में आज के दिन क्या हो रहा है। अगर किसी देश की किसी दूसरे के साथ लड़ाई चल रही है, किसी के तनाव आपस में, किसी महासागर में कोई घटना घटी थी, किसी जगह पर कोई देश में कोई युद्ध हो गया है, कोई भी आप शब्द लें, क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। अब क्यूबा क्या है, अब क्यूबा कभी देखा ही नहीं, तो हम क्या बताएंगे उनके बारे में। तो हमें क्या करना है, कोई भी इंफॉर्मेशन आई, अगर उसमें किसी का नाम इंक्लूड है, वो नाम किसी जगह का है, तो हमें उसको वर्ल्ड मैप में, दुनिया में, आज के दिन गूगल आप देख सकते हैं, गूगल मैप्स हैं, आप आराम से वहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। ज़्यादा अच्छा है एटलस में देखें। जितना काम आप अपने हाथ से करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इन चीज़ों को आप देखें, मैप्स के ज़रिए चीज़ों को पढ़ें, ज़्यादा आपको उस चीज़ में सहायता मिलेगी, आपको उससे रिलेटेड बातें आराम से याद रहेगी। जैसे आपको कोई भी इंफॉर्मेशन पता चल जाए, अभी हाल ही में भारत में कुछ राज्यों में चेंजेस हुए हैं। अब भारत में कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य हैं, आठ यूनियन टेरिटरी हैं। अब सोचो उनमें से नाम लिया गुजरात, तो आपको बिना देखे गुजरात दिखना चाहिए। मतलब पूरे भारत में आप किसी भी स्टेट का में उंगली रख दे तो पता होना चाहिए आपको ये कौन सा स्टेट है। तो उनसे रिलेटेड कोई भी बात, वहाँ का सीएम कौन है तो सीएम का चेहरा देख लिया, उनसे रिलेटेड बात आप आराम से उनको याद रख पाएंगे। तीसरी चीज़ है डायग्राम। देखो क्या है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसकी इमेज या मैप्स नहीं बन सकते, उनके लिए हमको डायग्रामेटिक फॉर्म में चलना है, उन डायग्राम्स को बनाना है, बार बार मैप्स की बार बार प्रैक्टिस करनी है, इमेज को बार बार देखना है। फोटो देखा तो फोटो का स्क्रीनशॉट ले लिया तीन चार बार, उसके नाम नहीं लिखे उसके नीचे, तीन चार बार उसको देख देख कर सोचना है कौन था, इसके बारे में क्या पढ़ा था मैंने। तो उन चीज़ों को आप रिकॉल कर पाएंगे। जितना ज़्यादा रिकॉल करेंगे उतना आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अब डायग्रामेटिक फॉर्म का मतलब सिंपल सा है, कोई भी चीज़ है, जैसे मान लो आपको डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ना है तो आपको डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम बनाना पड़ेगा। डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम बनाया, आराम से उसको दो तीन बार उसके पार्ट्स लिखे कि ये नेजल कैविटी है, बक्कल कैविटी है, ठीक है, फेरनिक्स है, इसके बाद अपना मान लो स्टमक है, उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, ठीक है, उनके नाम, उनमें भी कौन से कौन से हिस्से हैं, कहाँ पे लीवर है, कहाँ पर पेनक्रियाज है, वो सब चीज़ें आपने क्या करना है, बाकायदा अपने हाथ से लिखने हैं। अब जब उन चीज़ों को आप लिखेंगे तो आप आराम से डायग्रामेटिक फॉर्म में फिर डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में इंफॉर्मेशन पढ़ोगे, पेट में हाँ क्या होता है, छोटी आंत में कौन सा रस निकलता है, फिर आप आराम से उन चीज़ों को इमेजिन कर पाएंगे, क्योंकि फिर उसके बारे में सोच सकेंगे कि क्या है। तो डायग्राम जैसे मान लो अब आपको कोई कोई ब्रेन हमारा दिमाग है, उस ब्रेन के तीन हिस्से हैं, तो क्या करना है, अपने नोट्स बनाते वक्त ब्रेन लिखा, उसके बाद उसको तीन हिस्सों में ऐसे तीर के निशान टाइप में या गोला बना के तीनों तरफ तीर के निशान निकाल ली, उन चीज़ों से पढ़ना है ताकि वो आपको थोड़ा सा आसान रहे, ठीक है। अब आखिरी जो हमारा पॉइंट है वो है वर्ड्स, शब्द। हमारा जो दिमाग है वो शब्दों को बहुत पकड़ता है। अगर आप निबंध पढ़ेंगे तो उसमें से शब्द पकड़ेगा वो। तो शब्द का क्या करना है, देखो क्या है, इस दुनिया में सारा खेल शब्दों का है। आप कोई भी लैंग्वेज आप बोल रहे हैं उसमें खेल है शब्दों का। कोई इंसान आपके लिए बहुत अच्छा है, कोई बुरा है, कोई अच्छा टीचर है, कोई बुरा टीचर है, वे अच्छे बुरे नहीं हैं, अच्छे बुरे उनके शब्द लगते हैं आपको। अगर किसी टीचर की बात आपको एक बार में समझाने समझ में आएगी तो आपके लिए वो बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि वो बहुत अच्छी बातें, वे बातें बोलता है जो आपको समझ में आती हैं। तो हमें क्या करना है, अब एक बात और समझा देता हूँ। जैसे मान लो शब्द है तो कहते हैं शब्द से ही खुशी, शब्द से ही गम, शब्द ही चोट, शब्द ही मरहम। कोई चुटकुला सुनाता है तो शब्द ही खुशी देता है, उसी से इंसान हंसता है। शब्द से ही गम, कोई बुरी खबर आपको मिल गई तो उसी शब्दों से आपको बुरा लगेगा। शब्द ही चोट, कोई आपको ताने मार दे तो आपको उसी शब्दों से आपको गुस्सा आएगा या आपको चोट लगेगी। और शब्द ही मरहम, उसी बात को आपको कोई बैठ के आराम से समझाए, उसको प्यार से आपको हैंडल करे, तो आपका दिमाग वही शब्द मरहम का काम करता है। तो शब्दों को ही पकड़ना है। जैसे शब्द आया, शब्द है पर्वत, तो हमें पर्वत दिखाई देना चाहिए, तो पर्वत के बारे में फोकस करना है। शब्द है एवलांच, मतलब जैसे बर्फ़ फिसलती है तो उसको एवलांच कहते हैं। आपने बाहुबली मूवी में देखा होगा, उसमें वो एक पत्थर धकेलता है, उसके बाद बहुत सारी बर्फ़ ऊपर जाती है, वो है एवलांच। तो वर्ड्स का क्या करना हमने, वर्ड्स को इमेजेस में कन्वर्ट करना है। अगर वो वर्ड किसी का नाम है, चेहरा बन सकता तो वो देखना है। दूसरा, वर्ड अगर है तो वो किसी जगह का नाम है तो हमें उसका मैप देखना है। तीसरा, अगर वो वर्ड किसी, उस वर्ड से कोई डायग्राम बन सकता है तो उन शब्दों के साथ डायग्राम बना लेना है। ठीक है, तो ये था इस टॉपिक का एनालिसिस। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल की बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ का आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे। Thank you.